Hello dear, E1 coaching center YouTube channel पर मैं भूतेश आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज 15 नवंबर है और कल से SSC GD वालों के एग्ज़ाम स्टार्ट हैं, तो हो सकता है आपको कल आपका कल को एग्ज़ाम हो या किसी दिन बाद आपका एग्ज़ाम हो। तो अभी मैं आपके लिए एक बहुत ही ज़रूरी वीडियो यहाँ पर लेकर आया हूँ जो 10 टू 15 मार्क्स बढ़ा सकती है अगर आप कुछ गलतियाँ कर रहे हो तो उनको वो इग्नोर करवा सकती है और आपको कुछ ज़रूरी बातें मैं यहाँ पर बताने वाला हूँ। फिलहाल एक बात तो जान लो कि आपने जितनी नॉलेज लेनी थी उस एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए उतनी नॉलेज आप ले चुके हैं। अभी आपकी नॉलेज के अंदर और वृद्धि नहीं होगी, क्योंकि हो सकता है आपका एग्ज़ाम कल हो, परसों हो, उससे अगले दिन हो, तो नॉलेज के अंदर इतनी खास वृद्धि नहीं हो सकती। लेकिन हमारे पास जो ऑलरेडी अकुमुलेटेड नॉलेज है, हमने जो मेहनत करके नॉलेज गैदर की है, इसको हम बेस्ट यूज कर सकते हैं अगर हम कुछ बातों का ध्यान रखें तो। ठीक है, तो वो बातें क्या हैं वो मैं आपको एक एक करके अभी बताना स्टार्ट करूँगा। ठीक है, कि बेस्ट स्ट्रेटजी क्या है। अपना एक बात बताओ, किस चीज़ के लिए जा रहे हो एग्जाम में? मैक्सिमम मार्क्स लाने के लिए। तो गिवन टाइम फ्रेम के अंदर मैक्सिमम मार्क्स आप कैसे ला सकते हो उस नॉलेज के साथ जो आपके पास है। मान लो एक बंदे के पास एक कुल्हाड़ी है और उसने पेड़ काटने हैं, एक घंटा उसके पास है, तो कोई ना कोई तो बेस्ट रेट वो ऐसा भी कर सकता है ना कि गलत तरीके से अपने उस वक्त को यूटिलाइज करे और कम ही पेड़ काटे। और अगर कोई उसको अच्छी स्ट्रेटजी बता दे कि भाई ये चीज़ एफिशिएंट रहेगी, ऐसे करना बढ़िया रहेगा, इस तरीके से आप इस कुल्हाड़ी को यूज़ करिए, ज़्यादा पेड़ आप काट पाएंगे। तो यानी कि हम करेंगे क्या, हम उसी टूल को यूज़ करेंगे, हम उसी नॉलेज को यूज़ करेंगे, लेकिन ज़्यादा एफिशिएंट वे में हम यूज़ करेंगे। ठीक है, ताकि हम मैक्सिमम मार्क्स स्कोर कर पाएँ, जो नॉलेज हमने गैदर की है उसका एक्चुअल में हम फ़ायदा उठा पाएँ। चलिए जी स्टार्ट करते हैं। और जो लोग यहाँ पर फेल होंगे वो एग्ज़ाम में हमसे पीछे रह जाएंगे, एट लास्ट एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम तो है ही। तो सबसे पहले जो मैं आपको बताने वाला हूँ that is order of subjects, कि किस ऑर्डर में हमें सब्जेक्ट्स को अटेम्प्ट करना चाहिए। कि पहले Reasoning करूँ, मैथ्स करूँ, इंग्लिश करूँ, जीके करूँ। तो मैं आपको दी बेस्ट ऑर्डर बताऊंगा, मैं आपको खुद से ऑर्डर नहीं बताऊंगा, मैं आपको फॉर्मूला बताऊंगा कि कौन से फॉर्मूले के तहत आप ऑर्डर जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले सबसे पहले वो सब्जेक्ट करना है जो सबसे कम वक्त में आप कर सकते हो। सिंपल बात है। और SSC GD के अंदर टोटल 90 मिनट है, तो कई लोगों को लगता है कि 90 मिनट मोर देन एनफ हैं। हाँ, मोर देन एनफ तो हैं, लेकिन एक बात बताओ, मान लो ये मोर देन एनफ है और आपने इनको अच्छे से मैनेज नहीं किया, और एक दूसरा बंदा है जिसने इनको अच्छे से मैनेज कर दिया। तो मैथ्स और रीजनिंग ऐसे दो सेक्शन हैं, इनके अंदर ऐसा हो सकता है कि भाई दो तीन क्वेश्चन बढ़िया लेवल के आ जाएं, दो तीन क्वेश्चन इसके अंदर बढ़िया लेवल के आ जाएं, बाकी सारी ईजी हैं, उसको सब कर देंगे भाई इस क्वेश्चन को, दो तीन क्वेश्चन ट्रिकी आ जाएं। तो जिसने टाइम को अच्छे से मैनेज किया था उसको टाइम मिल जाएगा उन क्वेश्चंस को यहाँ पर भी करने का, यहाँ पर भी करने का, तो वो इसके अंदर भी पचास मारेगा, इसके अंदर भी पचास मारेगा, चाहे ये बेशक से डिफिकल्टी क्यों ना आ जाए। और जिस बंदे ने टाइम को मैनेज नहीं किया वो उन अच्छे लेवल के क्वेश्चन अगर आ गए तो उनके ऊपर टाइम नहीं दे पाएगा, बस कंपटीशन में रह गया पीछे। दो तीन नंबर दो तीन नंबर के अंदर तो लाखों एस्पिरेंट पीछे रह जाते हैं, अगर दो तीन नंबर इसमें और दो तीन नंबर इसमें अगर इतना गैप कोई डाल पाए तो। तो टाइम भले ही हमारे पास ज़्यादा हो, हमें फिर भी उसे अच्छे से मैनेज करना होता है, ठीक है। भले ही पेपर में टाइम को गलत मैनेज करने के बजाय पेपर में एंड में पंद्रह मिनट सो लो, बट टाइम को अच्छे से मैनेज करो, ठीक है। तो सबसे पहले हम वो सब्जेक्ट करेंगे जो सबसे कम वक्त में हो जाता है। बेसिक सी बात, बिल्कुल सिंपल सी बात है। अगर आप मैथ्स को भी सबसे कम मिनट, सबसे कम टाइम में कर सकते हैं, मान लो आप पाँच मिनट में कर सकते हैं, तो मैथ को पहले करो। तो ऐसा कोई फॉर्मूला नहीं है कि जीके को पहले करना है, इंग्लिश को पहले करना है। सबसे पहले उस सब्जेक्ट को करना बढ़िया रहेगा जिसको आप सबसे कम वक्त में करते हैं। तो ऑब्वियसली मैक्सिमम लोग जो हैं वो जीके को सबसे पहले कर रहे होंगे, क्योंकि ये सब्जेक्ट ही ऐसा है। पढ़ेंगे, क्वेश्चन पढ़ते ही हमें पता लग जाएगा कि भाई इसका आंसर क्या है क्या नहीं है, और उसके बाद हम ज़्यादा वक्त वेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है। आप उस क्वेश्चन की शक्ल को देखते रहोगे तो तो आप, आपको आंसर आने से रहा, अगर आपको नहीं आता तो सिंपल सी बात है, पढ़ो, समझो, आंसर करो, नहीं तो आगे बढ़ो। आता है तो ठीक है, नहीं आता है तो पछताने से कुछ नहीं होगा, एक बार बेस्ट परफॉर्म करो इसके अंदर, ठीक है। तो सबसे पहले हम जीके को अटेम्प्ट करेंगे, उसके बाद कुछ बंदों को रीजनिंग में कम टाइम लग सकता है, कुछ बंदों को इंग्लिश या हिंदी में कम टाइम लग सकता है। तो ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, ठीक है। मान लो आपको रीजनिंग में कम टाइम लगता है तो आप दूसरे नंबर पर रीजनिंग को अटेम्प्ट करेंगे, तीसरे नंबर पर इंग्लिश को अटेम्प्ट करेंगे, और सबसे ज़्यादा टाइम मैथ्स में ही लग रहा होता है, इसलिए मैथ्स को सबसे लास्ट में अटेम्प्ट करने का फ़ायदा होता है। क्लियर है? कई लोग ऐसे सोचते हैं कि मैथ्स सबसे डिफिकल्ट है तो इसको मैं सबसे पहले अटेम्प्ट करूँ। सबसे कम वक्त जो लेता है उसको सबसे पहले क्यों अटेम्प्ट करते हैं? मान लो पेपर स्टार्ट हुए सात ही मिनट हुए हैं या पाँच ही मिनट हुए हैं और आपका एक सब्जेक्ट पूरा हो गया, तो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आएगा कि वन फोर्थ पेपर हो गया और पेपर तो अभी शुरू ही हुआ है, इन्विजिलेटर मेरे तो साइन भी लेने नहीं आया है और एक सब्जेक्ट मैंने निपटा दिया। और उसके बाद क्या हुआ है, दस बारह मिनट ही हुए हैं, आपने एक और सब्जेक्ट को निपटा दिया, तो आधा घंटा भी नहीं हुआ है और आपने पेपर के दो सब्जेक्ट्स को निपटा दिया। और गलती से आपने मैथ्स को पहले उठा लिया, अब ऐसे बंदे जो मैथ्स को पहले उठाएंगे वो इतने ईजिली, क्योंकि जो गलत स्ट्रेटजी से चल रहे हैं वो उस सब्जेक्ट के अंदर भी गलत स्ट्रेटजी से चलते हैं, वो ईजिली क्वेश्चन को छोड़ भी नहीं पाते। पता लगा आधा टाइम खा गए और मैथ्स ही कर रहे हैं, फिर उसके बाद हाथ पांव फूलेंगे कि तीन सब्जेक्ट रह गए हैं। उस टाइम में ये सब्जेक्ट मैनेज हो सकते हैं आधे में, बट हाथ पांव फूल रहे हैं, इसके कारण ये मैनेज नहीं होंगे। तो अगर आप ठीक स्ट्रेटजी से ये काम करेंगे, बिलीव मी, बहुत सारे एक्सपीरियंस के साथ मैं ये बोल रहा हूँ, अगर आप इस ऑर्डर में अटैम्प्ट करेंगे तो आपका पेपर बढ़िया ही जाएगा। तो ये तो किस ऑर्डर में हमें सब्जेक्ट्स को अटेम्प्ट करना चाहिए, ठीक है। अब मैं विद इन सब्जेक्ट आऊँगा। और एक और बात, हर एक सब्जेक्ट में कितने क्वेश्चन है जी? 25 25 25 25। हर एक सब्जेक्ट के कितने मार्क्स है जी? 25 25 25 25। तो हमें भेदभाव नहीं करना है कि Reasoning का क्वेश्चन करूंगा, जीके का करूंगा, मैथ का करूंगा, मैं तो मैथ का करूंगा। हमारे लिए सारे क्वेश्चन बराबर हैं, क्योंकि हर एक क्वेश्चन हमें बराबर मार्क्स दे रहा है। तो सिंपल सी बात क्या है, हम इस तरीके से पेपर को अटेम्प्ट करने की कोशिश करेंगे कि हमारे मैक्सिमम मार्क्स आए, चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट से आ जाएं। अब मैं विद इन सब्जेक्ट आपको बताता हूं, तब आपको ये बात पता चलेगी। मतलब हमने करना क्या है, 90 मिनट में मैक्सिमम मार्क्स हमने लेकर आने। अब आप सब्जेक्ट के अंदर जाओगे, सबसे पहले आप जीके को अटेम्प्ट करोगे, फिर उसके बाद Reasoning को अटेम्प्ट करोगे। तो जब आप Reasoning को अटेम्प्ट करोगे तो सब्जेक्ट के अंदर जाओगे ना कि Reasoning के आपको 25 क्वेश्चन दिखे हैं या मैथ्स के आपको 25 क्वेश्चन दिखे हैं। तो मैं यहाँ पर जो एग्जाम्पल लूँगा वो मैं मैथ्स से ले लेता हूँ, ठीक है। मान लो आपके सामने मैथ के 25 क्वेश्चन यहाँ पर लेटे पड़े हैं, 1 2 3 4 5, 1 से लेकर 25 तक। तो यहाँ पर आपने मैथ्स के अंदर करना क्या है भाई साहब, मैथ्स के अंदर कम से कम 3 राउंड होंगे, 3 राउंड्स। 3 राउंड में आपने कंप्लीट मैथ्स में से निकलना है। ये बात हो सकता है अगर आप पहली बार सुन रहे हैं तो आपको थोड़ी सी अजीब लगे, बट अभी मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा और आप इसे अगर लगा पाए तो टॉपर इसी को लगाते हैं, इसको लगाए बिना टॉपर बना ही नहीं जा सकता। जाने या अनजाने में ये स्ट्रेटजी मजबूरी है एक टॉपर की लगाना, अदरवाइज टॉपर नहीं बन सकता। मैं इतनी बड़ी स्टेटमेंट दे रहा हूँ, ठीक है। तो मार्क्स तो बढ़िया इससे आएंगे। क्या आपने करना है, देखो हमें कुछ फिक्स्ड टाइम मिला है, ठीक है, हमें उस टाइम में नंबर निकालने हैं। यानी कि हम, आप जब दुकान पर जाते हो तो आप क्या करते हो, मान लो आपको दूध लेना है, सब्जी लेना है, तो आप उसको रुपए देते हो, तो आप रुपए खर्च रहे होते हो। यहाँ पर हम टाइम खर्च रहे हैं, हमने टाइम खर्च के चीज़ लेनी है। तो आप सस्ती चीज़ लेते हो दुकान पर, मान लो एक दुकान वाला 10 रुपये किलो दूध दे रहा है, एक 20 रुपये किलो दूध दे रहा है, एग्जैक्टली सेम दूध है, तो आप किससे लोगे? 10 रुपये किलो वाले से लोगे, जब तक पागल कुत्ते ने नहीं काटा है। तो यहाँ पर कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो 15 सेकंड खर्च करके आंसर दे देंगे, कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो 2 मिनट खर्च करवा के भी आंसर नहीं देंगे, आपका दिमाग खराब कर देंगे, आपका कॉन्फिडेंस डाउन कर देंगे कि क्यों नहीं हुआ, तैयारी तो की थी।
तो यहाँ पर कौन सी चीज़ सस्ती पड़ी, बिकॉज यहाँ पर हम जो करेंसी खर्च कर रहे हैं वो टाइम है, यहाँ पर ये चीज़ सस्ती पड़ी। तो कहीं पर पंद्रह सेकंड वाला पड़ा होगा, कहीं पर दस सेकंड वाला पड़ा होगा, एकदम से ढाई मिनट वाला भी आ सकता है, हैं, तीस सेकंड वाला भी आ सकता है, एक मिनट वाला भी आ सकता है, ठीक है। कोई ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि बेटा तू दस मिनट लगा ले, तेरे से तो नहीं निकलूंगा, क्योंकि आपने वैसी तैयारी नहीं की उसको सॉल्व करने जितनी कि वो अंडर प्रेशर में आपको स्ट्राइक हो जाए। तो हमने करना क्या है भाई साहब, हमने सबसे पहले राउंड में, राउंड वन में वो क्वेश्चन उठाने हैं जो डायरेक्टली हमें आते हैं। आपने स्टेटमेंट को पढ़ा और आपको आता है, ऐसा ही आपने मैथ्स के अंदर करना है, ऐसा ही आपने Reasoning के अंदर करना है। इंग्लिश के अंदर क्या करना है वही बताऊंगा। तो जो आपको आपने पढ़ा और आपको पता है कैसे करना है, आपने वो क्वेश्चन सबसे पहले करते जाना है। मान लो यहाँ पर दो क्वेश्चन पड़े हैं, मान लो यहाँ पर एक क्वेश्चन पड़ा है जो कि बीस सेकंड में हो रहा है, यहाँ पर एक क्वेश्चन पड़ा है जो दस सेकंड में हो रहा है, यहाँ पर एक क्वेश्चन पड़ा है जो तीस सेकंड में हो रहा है, और एक बेवकूफ़, और यहाँ पर दो मिनट में एक क्वेश्चन हो रहा है, यहाँ पर एक क्वेश्चन ऐसा है तीन मिनट में हो रहा है, यहाँ पर एक क्वेश्चन है दो मिनट में हो रहा है, और उसके बाद जितने भी क्वेश्चन है forty five minute, thirty minute, forty five second, thirty second, तो एग्जामिनर ने ऐसे पेपर सेट कर दिया है। तो एक बंदा जब यहाँ से गुजरेगा उसका ये नहीं निकलेगा, मतलब कि यहाँ पर उसका कॉन्फिडेंस डाउन होगा, ढाई मिनट में हो रहा है, यहाँ पर कॉन्फिडेंस डाउन होगा, यहाँ पर कॉन्फिडेंस डाउन होगा, यहाँ पर। तो एक भाई साहब क्या करेगा, इन चार क्वेश्चन के बदौलत अपना टाइम खराब कर लेगा, और जब वो इस क्वेश्चन के ऊपर आएगा जो उसको नहीं आता, इसलिए मैंने दस मिनट लिखा है, तो, तो वो इस पेपर को इतनी बुरी तरह से बदनाम कर देगा कि ऐसा पेपर आया था आईआईटी भी नहीं पूछता। बल्कि यही चार क्वेश्चन अगर वो टाइम बचाकर राउंड थ्री में देखता, वो बीस क्वेश्चन कर चुका है, पांच ही क्वेश्चन बचे हैं, उनमें से तीन वो कर देगा राउंड थ्री में, दो ही बचेंगे, तेईस हो जाएंगे। तो दो सिनेरियो है, नॉलेज उतनी ही है, एक ने टाइम को बड़ी ऐसे मैनेज किया, एक ने पेपर को इस तरीके से अटेम्प्ट किया कि पेपर का इंपैक्ट उसके दिमाग पर पड़ रहा है, वो लो कॉन्फिडेंट हो रहा है। तो सबसे पहले राउंड में आपने करना क्या भाई साहब, जो आते हैं, जो आपको डायरेक्ट पता लग रहा है कि हाँ ये ऐसा होगा, समझने के बाद बहुत ज़्यादा जिनमें टाइम नहीं लग रहा, तो ऐसे क्वेश्चन फिफ्टीन टू एटीन कितने भी हो सकते हैं, आपकी तैयारी के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है, चाहे बीस हो पच्चीस हो। हाँ अब पच्चीस नहीं हो सकते, क्यों नहीं हो सकते? अरे भाई मैं भी जब पेपर करूंगा तो मेरे को भी पच्चीस में पच्चीस आ रहे होते हैं, लेकिन फिर भी मैं स्किप करके करता हूँ। क्यों? क्योंकि भाई साहब कोई पंद्रह सेकंड लेगा, कोई एक मिनट लेगा, तो मैं एक मिनट वाले को क्यों करूँगा? तो हमने स्किप करने का मतलब ये नहीं है कि हमें क्वेश्चन नहीं आता, स्किप करने का क्या मतलब है कि वो ज़्यादा टाइम ले रहा था नॉर्मली हम जितने एवरेज क्वेश्चंस को करते हैं उससे। तो राउंड वन के अंदर हम वो क्वेश्चन करेंगे जो आते हैं और जो कम टाइम में होंगे। राउंड टू के अंदर हमने वो क्वेश्चन करने हैं जो आते हैं या फिर कर लेंगे थोड़ा सा सोचकर और थोड़ा सा ज़्यादा टाइम में होंगे।
तो कुल मिलाकर आप यहाँ पर 20 प्लस क्वेश्चन पहुंच जाओगे अगर आप ठीक से राउंड वन को करोगे। फिर राउंड थ्री के अंदर आपने क्वेश्चन कौन से करने हैं, बचे हुए, जो भी बचे हुए हैं वो आप करोगे, ठीक है। तो मान लो आप आपने पहले जीके को अटैम्प्ट किया, ठीक है, फिर उसके बाद आपने सपोज Reasoning को अटैम्प्ट किया, तो Reasoning को भी आपने मिनिमम दो राउंड देने हैं। पहले राउंड में वो क्वेश्चन जो जटाजट हो रहे हैं। अब आप बोलोगे सर Reasoning तो ईजी सब्जेक्ट है, है फिर भी एक क्वेश्चन पाँच सेकंड ले रहा है, एक क्वेश्चन बीस ले रहा है और एक क्वेश्चन एक मिनट भी ले रहा है। तो पहले क्यों ना बीस सेकंड वालों को करें। टाइम मैनेजमेंट है ये, डिफिकल्ट ईजी का वो नहीं है, टाइम ज़्यादा कम लेने का गेम है। तो Reasoning को एटलीस्ट दो राउंड में करेंगे। पहले राउंड में हम 18 प्लस क्वेश्चन ईजिली कर लेंगे, फिर दूसरे राउंड में हम करेंगे। अगर दो तीन क्वेश्चन ऐसे भी डाल दिए कि आपका थोड़ा सा दिमाग खराब कर रहे हैं तो अभी के लिए उनको छोड़ दो, बाईस करके आगे बढ़ जाओ Reasoning में। मान लो तीन क्वेश्चन ऐसे डाल दिए आपको नहीं स्ट्राइक हो रहे, बाईस करके आगे बढ़ जाओ। फिर आप इंग्लिश में गए तो इंग्लिश में पहले आप क्या करोगे, आप एरर्स करोगे, ठीक है। मतलब रास्ते में पैसेज आए तो पैसेज को छोड़ दो, जम्बल्ड आए तो जम्बल्ड को छोड़ दो। मैं ऐसे छोड़ देता था, पैसेज आया टाइम लेगा, पैसेज है शक्ल देखते ही छोड़ दिया, जम्बल्ड है शक्ल देखते ही छोड़ दिया। बाकी वोकैब है, एरर है, फिल इन द ब्लैंक्स है, क्लोज टेस्ट है, ये करते गए साथ के साथ जैसे भी आए, क्योंकि ऑनलाइन पेपर है। फिर सेकंड राउंड में बाकी सारी चीज़ें करेंगे, उससे क्या होएगा, टाइम बचेगा आपका, ठीक है। फिर उसके बाद जब आप मैथ्स पर आए तो आपने तीन राउंड में किया। फिर आपने ये देखा जब आपने मैथ्स के तीन राउंड किए और मान लो आपने 22 क्वेश्चन कर लिए हैं मैथ्स के, 22 क्वेश्चन आपने कर लिए हैं। अब आपके मैथ्स के तीन क्वेश्चन बचे हुए हैं, Reasoning के भी तीन क्वेश्चन आप छोड़ कर आए हैं, इंग्लिश का एक पैसेज भी आप छोड़ कर आ गए जल्दबाजी में क्योंकि आगे आपने करना था। तो अब आप सोच रहे हो आपके पास टाइम है, अब आपने ये तीन क्वेश्चन भी पढ़ लिए, Reasoning के तीन क्वेश्चन भी आप पढ़ चुके हो जो आपने छोड़े हैं, आपको पता है कि कैसे हैं। अब आपने सोचना है कि मैथ पर टाइम इन्वेस्ट करूंगा तो जल्दी निकलेंगे, ये मैथ के क्वेश्चन कैसे हैं आपको जैसे लग रहे हैं, Reasoning के कैसे हैं, वो इंग्लिश का कैसा है। तो जो कम टाइम में आपको निकलता लग रहा हो पहले उसके ऊपर काम करो, फिर दूसरे पर, फिर तीसरे पर। अगर आप ऐसा करोगे तो आपके एग्जाम में टोटल नब्बे मिनट है, मैं आपको बता रहा हूँ, आप सोच सकते हो। अगर अच्छे से आप टाइम मैनेज करोगे तो आपकी नॉलेज खत्म हो जाएगी, टाइम खत्म नहीं होएगा कि मेरे को जितना आता था मैंने सारा कर लिया और टाइम भी बच गया, ठीक है जी। तो इस स्ट्रेटेजी को लगाइएगा। अब आप आगे आपको मैं कुछ छोटी छोटी टिप्स दे देता हूँ जो जनरली स्टूडेंट गलती करते हैं उनके ऊपर एक बार नज़र मार लेते हैं ताकि आपको ये चीज़ें याद रहें। सबसे पहले इंग्लिश सब्जेक्ट के अंदर जनरली बच्चे क्या कर रहे होते हैं, इंग्लिश सब्जेक्ट ऐसा है जहाँ पर नेगेटिव मार्किंग का शिकार होना बहुत आसान है क्योंकि बच्चों को लग रहा होता है। एंड जिस वर्ड का सिनोनिम देखा है, जिस वर्ड का सिनोनिम पूछा है वो आज तक उन्होंने देखा नहीं ज़िंदगी में, फिर भी बोल रहे हैं ए लग रहा है।
ऐ फिल इन द ब्लैंक्स में ऑन लग रहा है, इन शायद अबाउट आएगा। तो भाई साहब आपको अगर लग रहा हो, लग रहा है कि बेस पर मत करना, जो आता है उसे ही कर लेना। इंग्लिश में सबसे ज़्यादा बंदे नेगेटिव मार्किंग का शिकार होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, आप कैलकुलेशन को रीयूज कर सकते हैं मैथ्स के अंदर। कैसे यूज रीयूज कर सकते हैं? एक आधी बार कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो थोड़े से लेंदी होते हैं, कई स्टेप में आते हैं। मान लो मैं एग्जाम कर रहा हूँ और मुझे एक क्वेश्चन दिखा, ठीक है, मान लो ये पंद्रहवा क्वेश्चन है, मैंने इसको सोल्व किया थोड़ा सा, ए बी थ्री फाइव कुछ भी मैंने लिखा, फिर थोड़ी देर में मेरे को पता लगा यार ये टाइम ले लेगा, या अभी मेरे को स्ट्राइक नहीं हो रहा, अभी समझ में नहीं आ रहा कैसे करूँ। तो मैं क्या करता हूँ, ऐसे पंद्रह और ऐसे मार देता था कि पंद्रहवा क्वेश्चन, उसकी थोड़ी सी कैलकुलेशन मैंने रफ सीट पर यहाँ पर कर रखी है, फिर बाकी कैलकुलेशन मैं थोड़ी दूर करता था ताकि जब मैं दोबारा पंद्रहवा पर आऊँ तो पेज को ऐसे देख कर ईजिली मिल गया मुझे ये, तो मैं ऐसे रीयूज़ कर लेता था। मान लो मैंने भाई इसके ऊपर एक मिनट इन्वेस्ट किया और काफ़ी सारी कैलकुलेशन मैं निकाल कर बैठा हूँ। हाँ, जब मैं दोबारा उसको देख रहा होता हूँ तो मैं ध्यान से देखता हूँ दोबारा कि कहीं कोई इसमें गलती तो नहीं कर दी, तभी ये ना निकल रहा होता था। तो एक आधी कैलकुलेशन हम यूज़ रीयूज़ कर सकते हैं अगर आपको ऐसा मौका मिले तो। बी रेडी फॉर सरप्राइज। कई लोग क्या है घर से ही ये सोच के जाते हैं कि इस टाइप का पेपर आएगा, और जो वो सोच रहे थे उससे अलग तरह का पेपर आ जाता है, तो वो सरप्राइज एलिमेंट को हैंडल नहीं कर पाते हैं, हाथ पांव फूल जाते हैं। अगर आपके लिए सरप्राइज आया है तो वो सबके लिए आया होगा। उस दौरान सिलेक्शन लेना आसान हो जाता है। क्यों? क्योंकि मैक्सिमम जनता के हाथ पांव फूले होंगे। आप पहले से ही एक्सेप्ट एक्सपेक्ट करके जाओ कि अगर सरप्राइज आया I will handle it well. अगर बहुत टफ क्वेश्चन पेपर आ गया तो बढ़िया बात है, मुझे छांट छांट के क्वेश्चन करने हैं पहले, और फिर जो कम टाइम में हो सकते हैं वो छांट छांट के करने हैं। दुनिया के हाथ पांव पहले रहेंगे और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में मुझे एक एज मिल गई, समझ गए। तो सरप्राइज के लिए पहले ही रेडी रहो, जो रेडी नहीं रहेंगे वो गंदा करके आएंगे, गारंटी है। एक और बात दिमाग में बैठा लो, जो होना था हो चुका था, जैसी तैयारी करनी थी आप कर चुके हो, अभी आप कुछ नहीं कर सकते ओवरनाइट। आपका पेपर एक दिन में है, पाँच दिन में है, एक सप्ताह में है, कोई बहुत कुछ आप नहीं उखाड़ सकते अभी। तो फालतू में नर्वस होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने गंदी पढ़ाई की है तो आपका नहीं होगा, मैं पहले ही बोल रहा हूँ, 95% चांस है आपका नहीं होगा अगर आपने ख़राब पढ़ाई की है तो। वो आप जानते हो कि भाई कितनी मेहनत आपने की है। अगर आपने अच्छी पढ़ाई की है तो 95% आपका हो जाएगा, बशर्ते इस नॉलेज को आप एग्जाम में अच्छे से अप्लाई करो। तो जो मैंने आपको स्ट्रेटेजी बताई है वो उसी नॉलेज को अप्लाई करने की बताई है, तो इन स्टेप्स को एक दो बार देख लेना, ठीक है। एग्जाम में जाने से पहले एक बार रिवाइज कर लेना, ये चीज़ें काफ़ी मदद करती हैं कि मेरे को ये गलतियाँ नहीं करनी और ये ये चीज़ें मेरे को करनी है, ठीक है। तो अभी नर्वस होकर कुछ नहीं मिलेगा, हालांकि थोड़े से नर्वस तो आप होगे, नेचुरल है, बट अभी जो आपका रिजल्ट आना था ना वो उस डेट को नहीं आएगा जिस दिन गवर्नमेंट ने अनाउंस किया।
वो अभी आ चुका है, बस लगभग आधा आ चुका है। आधा डिपेंड करता है कि आप टाइम मैनेजमेंट कैसे करते हैं। नॉलेज वाला पोर्शन इज़ ओवर, अभी टाइम मैनेजमेंट वाला शुरू है, ठीक है। Next, be on the time, time पर पहुंचना। हर साल खबर मिलती है कि भाई इतने बच्चे, मतलब बच्चे हमें बताते हैं कि सर मैं लेट हो गया, तो आप भी हो सकते हैं उस बच्चे की जगह, आपको स्पेशल नहीं है, लेट जाएंगे तो हो सकता है। तो be on time and with all the things, जो भी फोटोग्राफ वगैरह, आइडेंटिटी कार्ड वगैरह उन्होंने मांगे हैं, उन सारी चीज़ों के साथ जाना, ठीक है। और कोई फालतू की चीज़ों के साथ मत जाना जो उन्होंने मना की है, ठीक है। तो भाई इस वीडियो के अंदर मैं इतना ही कहना चाह रहा था। इन सारी बातों को फॉलो करिएगा, थोड़े से काम रहने की कोशिश करिएगा। आप नर्वस तो होंगे, क्यों? क्योंकि अगर आपने मेहनत की है तो आप नर्वस तो होंगे कि भाई जो इतनी मेहनत की है उसका फल मिलेगा कि नहीं। हो सकता है नींद भी कम आए, अगर किसी बंदे ने बहुत ज़्यादा मेहनत की है, हो सकता है उसे नींद भी कम आए क्योंकि उसने ज़्यादा जोर लगाया है, उसका ज़्यादा वक्त दाव पर लगा है। बट ये आम बातें हैं। कुल मिलाकर एक बार जब आप एग्ज़ाम हॉल के अंदर घुस जाओ, पूरा फोकस पेपर पर डाल देना, पूरा फोकस, और कुछ नज़र नहीं आना चाहिए। बस जैसे घोड़े के यहाँ पर ये लगा देते हैं ना, ऐसे पूरा पेपर नज़र आना चाहिए, शांत, और अपना लग जाना, वहाँ पर आपको परफॉर्म करके आना है बस। अब आप तैयार हो चुके हो, बस एक बार खेल के आना है अच्छे से, ठीक है। बाकी जो भी करना था आपने कर लिया है, प्रैक्टिस प्रैक्टिस सब कुछ, ठीक है। और हाँ, अगर आप नए पर्सन हो, चैनल के चैनल को सब्सक्राइब आपने नहीं किया है तो, और अगर आप आगे भी तैयारी करोगे SSC GD के बाद, मोस्ट प्रोबेबली करोगे ही, और एग्जाम की, ये थोड़ी एकदम से छोड़ दोगे पेपर देके, तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करो। ऐसे ही बहुत ही बेहतरीन वीडियो आपके लिए मैं लेकर आता हूँ। और एक लाइव Practice Batch भी अपना चल रहा है, लाइव प्रैक्टिस यानी कि एक दिन मैथ्स की, एक दिन रीजनिंग की, हम लाइव प्रैक्टिस करवा रहे हैं यूट्यूब के ऊपर रोज़ सुबह साढ़े दस बजे। और मैं आपको अश्योर कर सकता हूँ कि दी बेस्ट बैच चल रहा है यूट्यूब पर फिलहाल, इस लेवल का कोई बैच नहीं चल रहा। और ये जो बैच चल रहा है ये एसएससी के सारे exam, SSC CGL, CHSL, CPO, MTS, GD, SSC के सारे एग्जाम, सिलेक्शन पोस्ट होते हैं ना, जो सिलेक्शन फेज नाइन अभी निकले हुए हैं, एसएससी के सारे एग्जाम्स, रेलवे, सारी स्टेट पुलिस जैसे यूपीएसआई हो गई, एमपी पुलिस होगी, बिहार पुलिस होगी, व्हाटएवर, उन सीडीएस, इन सबको कवर कर रहे हैं इसके अंदर जो मैं मैथ्स आप लोगों को करवा रहा हूँ। तो इसको ज़रूर देखिए अगर आपने नहीं देखा है। ये वन ऑफ द बेस्ट आपका डिसीजन होगा अगर आप इस चीज़ के थ्रू प्रैक्टिस करेंगे तो। रोज़ाना हम ये चीज़ लेकर आ रहे हैं, ठीक है। सो इस वीडियो के अंदर इतना ही। बाय बाय, टेक केयर। उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे से पेपर देकर आएंगे।